नवश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बहुत बड़ी खुशकवरी के साथ जैसा कि अब हमने दो-तीन दिन पहले देखा तक सिक्षा मंतरी के द्वारा एक बयान जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा था कि जो आगामी उनकी चुनाव है उस चुनाव से पहले या अगले चुनाव से पहले जो आपका विधहन सभा का चुनाव होना उससे पहले टीचर की ये बहुत बड़ी बेकनती देखने को मिलेगी और आज सासंग के द्वारा उत्तर प्रदेश जो सिक्षक भरती आरता परिक्षा है UPTET की परिक्षा को लेकर के बिग्यापन भी जारी कर दिया गया यानि जो संदेह बना हुआ था वो संदेह आज कहीं न कहीं इस्तित उसकी एस्पस्ट हो चुकी है कि सरकार के मनसा कहीं आपके आगामी साल में आगामी कुछ महीनों में एक बड़ी सिक्षक भरती के आयूजन कराने की है और उसी के संदर में आज उत्तर प्रदेश जो ग्यापन को जो की पहले आपका 22 परवरी में होना था अब इसकी तिथी को बढ़ाया गया है और तिथी को बढ़ाने के साथ आज यहाँ आपका सासना देश आ चुका है तो चरिए जानते हैं इसके बारे में कि क्या क्या परिक्षा कब है कौन सी चीजे आपको कब मिलेंग साइप्त सचिव के द्वारा दिया गया है और इसमें उत्तरप्रदेश टीटी के बारे में सारी चीजों को असपस्ट रूप से बताया गया है कि परिक्षा आपकी कब सुरू होगी जो बिग्यापन आना है बिग्यापन आपका 11-5 को आएगा ठीक है 11-5 को बिग्यापन आ आव जो है आयोजन कब होना है सबसे महतपूर बात यहीं है तो परिक्षा UPTT 2020 की जो तिथी है इस बार 25 जुलाई 2021 यहनी उत्तरप्रदेश में अगर आप सिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं तो 25 जुलाई 2021 को आपके इस परिक्षा का आयोजन होगा इसका आयोजन दो अ वेकेंसी में जैसे की हुआ लगातार टीग है जूनियर में अभी कितने 1800 पद आये जब की पद आपके 5000 थे बहुत सारे प्रिंसिपल पर दबा के बैठें की वेकेंसी लास्ट में छूड मिलेगी तो हम अपने जाने पहचाने रिस्तेदारों को कल लगे हाला कि वो होना नह है तो जूनियर की एक वेकेंसी तैं है फिर से आनी और साथी साथ जो सिक्षक की सबसे बड़ी भरती है तो जिन्होंने अभी नया नया आपका बीट के साथ धारिता है बीटीसी है भाई टेट सभी को ज़रूरी है तो आप सारे लोग इसकी तैयारी सुरू कर दें 25 जुला है यानि अगर देखा जाए तो मुटा मुटा आपके सामने चार महीने का बिकल्प है अब इसमें क्या करा जाए बहुत सारे लोग उपापोख की सिद्में होते हैं तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए परिक्षा प्लस टीम के द्वारा आप सभी के लिए जैसा कि इससे पहले हमारी सभी परिक्षाओं में रोख रहा है अध्यापक से संबन्दी सारी वेकेंसिया चाहे बीयो में जैसा रिस्पॉंस हमें मिला फाइनल रिजट जैसे देखने को मिला उसके बाद जूनीर का जैसे रहा जी आईसी जैसे रहा लगातर जो कोर्सेस हमारे द प्लस लाइफ क्लासे उपलद कराई जाएंगी पेडियाप जो आपकी परिक्षाओं हैं एक परिक्षा के अंतर गद बिसा हैं उन सभी से सबद्दित आपको लगबख 400 प्लस ये 500 मोटा मोटा चला जाएगा और ऐसा क्वालिटेटिव पेडियाप की आप जहां से पढ़े जो चीजें होंगे इससे पहले जो हमारा अनुभोर आए उसी के आधार पर सबकुछ टीम तयार करती हैं जितनी चीजें हैं सभी की लाइफ क्लासे होंगी जितने भी आपके बिसे हैं जो पाटिक्रम है उसके अनुसार आपको डेली बेसिस पर एक साथ पीडिया पूरी न पो की स्थित क्या होती है घबराहट उससे हम निजात दिला देते हैं अपनी इतनी क्वालिटेटिव टेसरीज के द्वारा और जिससे की हर एक बच्चा फिल करता नहीं हम अभी तो परिक्षा में ही बैठे हैं तो सबसे बड़ा फाइदा ही इसका होगा और जो भी नहीं आ रहा तो उसके बहुत धंग से ब्याग्यात्मर पीडिया भी होती है और सब कुछ आपको सामने एक बेक्तिगत मारुदर्शन के लिए आपको एक गुरूब में जोड़ा जाता जहां पर परिशर्चा होती है अगर आपको सीधा रेजिस्टेशन करना तो लाइप. कोई समस्या है तो इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं एक बात और जैसे यहां पर आपके समक्षाया क्या दिमांग में नियुंतम सुल्ग ठीके सर्वस्रेश गुडवत्ता तो क्या है वो सुल्ग देखें बहिया इसमें जो कोर्ष प्राइमरी बेंच की जो फी हमने हम 60% आप सभी को दे रहें सुरवात के दिनों में मतलब 300 रुपे तक यह आपका बैच पड़ जाएगा और 400 रुपे तक यह बैच पड़ जाएगा कुछ भी ज़्यादा इसमें नहीं की गई जो गुडवत्ता आस्तक रही है इतने नियुंतम सुल्ग पर हमने जो दिया है वो सारे बच्चों से आप फीड़ ले सकते हैं सारी चीजे तो देर नहीं करनी है आप जोड़ना चारे तुरन रेइस्टर करिए सारी चीजों को देखते रहें कोई भी समस्य होती है तो इन नंबर्स पर आप कॉल करके हमसे जांकारी प्राप्त कर सकते हैं तो इसमें जो आपकी सुल्क रखी गई अभी आपकी 60% आप चल लही है 999 पर सुरवात के दिनों में 60% आप रहेगा और 1199 रुपीज जो ये आपका फुल बैच है जिसमें जूनियर और आपका प्राइबरी दोनों बैच लेना चारे इस पर भी 60% आप जा रहा है तो जिनको जुड़ना है वो तुरंद सारे लोग जुड़ सकते हैं 60% आप कुछी ही दिन तक चलने वाला है सबसे बड़ी बात तो ये है इसलिए जितना जल्दी हो सकता है आप परिक्षा को ले करके लक्षित है तो तुरंद हम से जोईन करें कोई भी समस्या हो रही तो नीचे दिये के नंबर पर कॉल करें बाकी जानकारी आपको आगे विसेव में भी मिलती रहेगी धीरे धीरे हम आपके समक्ष लाइब होते रहेंगे कैसे क्या होना है सब कुछ बताते रहेंगे सभी का भई बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी एलकारी का भी मिलती ते रहे भी में विसेरित रहेँ विसे रहेंगे उलेगे धन्यवाद झाल चया है सभन है सभी सम्साफ लाइब बताते इंदर बन्यवाद